अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे NamkeenRosh। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, साथ ही दिए bell icon को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। Ingredients आपके स्क्रीन पर हैं, क्वांटिटीज़ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और इसके अंदर ऐड करेंगे 100 ग्राम Fat. मैंने यहाँ 1300 ग्राम मटन का गोश्त लिया है और इसको बड़े साइज़ में कटवा लिया है। अगर आपके गोश्त के अंदर Fat ऑलरेडी मौजूद है तो आप अलग से Fat ऐड ना करें। मैं इस रेसिपी के अंदर ना घी ऐड कर रही हूँ ना ही तेल। जो Fat ऐड किया है वही तेल बन जाएगा। एक अदद छोटे साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज ऐड करें। अगर आप चर्बी ऐड नहीं कर रहे तो आप इसके अंदर 2 से 3 tbsp घी ऐड करें। 7 से 8 अदद लहसुन के जवे, 15 से 20 अदद साबुत काली मिर्च ऐड करें। हाफ टी स्पून ज़ीरा। इस रेसिपी में मसाले बहुत कम डलते हैं। साथ ही इसमें हस्ब ज़ायका नमक ऐड करें। मैं यहाँ सवा टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ। अब हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ 2.5 कप पानी डाला है। तकरीबन 600 ml से लेकर 700 ml तक पानी ऐड किया है। पानी की क्वांटिटी आप ज़रूरत के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब आप इसके अंदर क्वार्टर टीस्पून Haldi ऐड करें। जैसे ही इसमें बॉयल आ जाए आप इसका ढकना ढक कर इसको लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ दें। मेरे पास गोश्त तकरीबन 1 घंटे के अंदर गला है। आप अकॉर्डिंगली चेक करें। 1 घंटा हो चुका है। अब हम इसको चेक करते हैं। आप देख सकते हैं Fat भी काफ़ी हद तक घुल चुका है। यखनी का लेवल भी काफ़ी कम हो चुका है। अब हम इसका गोश्त चेक करते हैं। आप देख सकते हैं गोश्त बिल्कुल परफेक्टली गल चुका है। इस पॉइंट पे आप इसकी यखनी में नमक चेक कर लें और हो चुका है आपका NamkeenRosh तैयार। इसको गरम-गरम नान के साथ सर्व करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही दिए bell icon को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।